अपने Scholars Academy के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। दोस्तों, PET की क्लास जो चल रही है उस क्लास में आज दूसरा ये लेक्चर, आज दूसरा ये वीडियो जा रहा है। एक 20 दिन का ये क्रैश कोर्स है। चार से पाँच दिन में Geography और उसके बाद हम लोग स्टैटिक जीके की तरफ बढ़ेंगे और स्टैटिक जीके से ज़्यादा क्वेश्चन आने की प्रायिकता है। ध्यान रखिएगा, हर सब्जेक्ट का उतना इंपॉर्टेंट है जितना कि किसी अदर सब्जेक्ट। तो हर चैप्टर से, क्योंकि हर सब्जेक्ट से पाँच पाँच नंबर या दस दस नंबर या छः नंबर, सात नंबर, पाँच से लेकर के दस के बीच में क्वेश्चन आने वाले हैं, तो किसी को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि भले इसमें एक मिनिमम नंबर रखा गया कि उसके ऊपर आप पाएंगे तो पास हो जाएंगे, लेकिन आपको कट ऑफ जरूर पार करना, नहीं तो पास होने के बाद भी कट ऑफ पास होने के बाद भी आपके एग्जाम का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। तो इस हिसाब से या इसके आधार पर आप हर चीजें पढ़ेंगे। ध्यान से सुनिएगा, कल मैंने आपको किया था, उसमें बहुत सारी बातें, केवल टॉपिक रहेगा और बीच बीच में आपके वो क्वेश्चन रहेंगे जो आप पूछना चाहते हैं। मैंने बार बार कहा है कि प्रैक्टिस सेट जरूर सॉल्व करिए, चाहे ऑनलाइन या ऑफलाइन कोई भी बुक का हो प्रैक्टिस सेट या ऑनलाइन कोई टेस्ट सीरीज का हो प्रैक्टिस सेट। जो क्वेश्चन ना आए उसको जबरदस्ती मत सॉल्व करिए कि तुक्का उसका आंसर रट लीजिए, उसको जरूर पूछे, उसको तुरंत बताया जाएगा, नहीं आएगा तो पढ़ाया जाएगा, लेकिन प्रैक्टिस करिए, उसका क्वेश्चन जरूर पूछिए कमेंट के माध्यम से। तो ध्यान रखिएगा, हम लोगों ने पढ़ा था कल तक कि भारत के जो मैप के आधार पे देखा था, भारत के राज्यों के बारे में, सीमाओं के बारे में। फिर हम आज हम लोग उसी को क्रम को आगे बढ़ाएंगे और बड़ी बड़ी बातें आज फिर जानेंगे। ध्यान से सुनिएगा, सामने पहला आ रहा है, ध्यान से सुनिएगा। आपके सामने जो पहला क्षेत्र आ रहा है वो पहला क्षेत्र किसका आ रहा है? पड़ोसी देशों से। पहला जो टॉपिक है पड़ोसी देशों से है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जब से मैप अपडेट हुआ है तब से जम्मू कश्मीर और लद्दाख को लेकर के बड़े सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आज के हमारे पांच टॉपिक रहेंगे, अभी से जान लीजिए। पहला टॉपिक रहेगा जो आपके सामने लिखा गया, पड़ोसी देश व उनसे समीपवर्ती राज्य। समीपवर्ती राज्य, ध्यान से सुनिएगा, पड़ोसी देश व उनसे समीपवर्ती राज्य कौन कौन से हैं। दूसरा, हमारे भारत के जो, ध्यान से सुनिएगा, भारत में जो समुद्र तटीय हैं, समुद्र तट हैं, तट का मतलब है जो आ, हम लोगों के कोंकण तट क्या है, मालाबार तट क्या है, कन्याकुमारी तट क्या है, इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन रहेगा इसके बारे में जब बताएंगे आपको। तीसरा, तटों के बाद तीसरे नंबर पे आता है जो भारत के प्रमुख दर्रे हैं, उन दर्रों के बारे में भी जाना जाएगा, यानी पासेज ऑफ इंडिया, जो भारत के दर्रे हैं उनके बारे में जाना जाएगा। चौथा नंबर पे कर्क रेखा, कर्क रेखा के बाद मकर रेखा, मकर रेखा के बाद विषुवत रेखा।
इन सब के बारे में भी जाना जाएगा। और चौथा नंबर पे, सॉरी पांचवें नंबर पे जो हम लोगों का रहेगा वो भारत में पर्वतीय क्षेत्रों का, पर्वतीय क्षेत्रों से संबंधित जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं पर्वतीय क्षेत्रों से, चाहे वो उत्तर भारत के हों चाहे दक्षिण भारत का पठारी क्षेत्र हो, इनसे भी जो क्वेश्चन आते हैं इनको भी आपको बताया जाएगा। सब लोगों को हिस्ट्री की क्लास एसके भैया चल तो रही है, हिस्ट्री की क्लास जीके जीएस के बाद हिस्ट्री की क्लास रहेगी, जीके जीएस के बाद हिस्ट्री की क्लास रहेगी। वॉइस कट रही है तो नेटवर्क चेक कर लो सर्वेश, ठीक, यहाँ से वॉइस की कोई प्रॉब्लम नहीं है। दस बज गया है, हाँ बढ़िया है, दस बजे, ठीक, ध्यान से सुनिएगा। हम लोग तो ये पर्वतीय क्षेत्रों से संबंधित, और अगर हो पाएगा, ध्यान से सुनिएगा, अगर हो पाएगा तो आज एक स्टैटिक जीके या चाहे Geography का आप कह लो, जो प्रमुख घास के मैदान है उनके बारे में भी कई बार मैं बता चुका हूं, लेकिन PET में भी एक बार फिर से मैं बताऊंगा आपको जो प्रमुख घास के मैदान है। तो पड़ोसी देश, तट रेखा, दर्रों के बारे में, कर्क रेखा के बारे में, इन सबसे रिलेटेड भी क्वेश्चन बन सकते हैं, वो सारी बातें आज हम लोग जानेंगे, तो ध्यान से सुनिएगा। और दूसरी बात, अगर हो पाएगा, अगर दूसरी बात अगर आज ही हो पाएगा तो एक छोटी सी नजर, एक छोटी सी दृष्टि डाली जाएगी किस पे, जो थोड़ा सा एक टॉपिक रहेगा, क्योंकि आप कई बार इसको पढ़ चुके होंगे, तो केवल रिवीजन का टॉपिक रहेगा जनगणना से रिलेटेड, ये केवल रिवीजन का टॉपिक छोटा सा रहेगा, ठीक। तो सबसे पहले पड़ोसी देश, इसको आप कहीं पर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये पांचों टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं पड़ोसी देश और उनसे समीपवर्ती राज्यों के बारे में। देखिएगा मेरे भैया, सबसे पहले पड़ोसी देशों में अगर बात करें तो लंबाई उम्बाई किसी की नहीं याद करनी आपको, किलोमीटर इसमें नहीं पूछा जाएगा, केवल आपको कुछ पॉइंट दिए जा रहे हैं, वो पॉइंट ध्यान से समझते जाइएगा। कल मैंने जो मैप बनाया था उस मैप को एक बार ध्यान में आप अपने और लेके आइए, क्योंकि बिना मैप के आप इसको नहीं कर पाएंगे, तो ध्यान से सुनिएगा, ठीक, ध्यान से सुनिएगा। ठीक, हम सबसे पहले बात अगर किसी की कर रहे हैं तो क्रम वाइज चलेंगे, ध्यान से सुनिएगा भैया। Geography केवल शुभम भैया उसने बोल दिया है कि भारत एवं विश्व का भूगोल, फिर उसके बाद जलवायु दिए हैं, लेकिन भारत एवं भूगोल कहने के बाद उसमें सब कुछ आ गया ना, इन चीजें पढ़ी जाएंगी। इसके बाद नदियां, नदियां के बाद जलप्रपात, बाद खनिज, खनिज के बाद हम लोग ठीक खनिज रहेगा, के बाद बात कर लेंगे तो जो कृषि, जैसे कृषि से आपको पूछा तंबाकू के उत्पादन में सबसे बड़ा राज्य, दूसरा कपास के उत्पादन में, गेहूं के उत्पादन में, चावल के उत्पादन में, तो जो ये क्वेश्चन इनसे रहेगा। फिर इसके बाद जो दूसरा आपसे पूछा जा सकता है कि भारत की जमशेदपुर, भारत का पीट्स पीट्सबर्ग किसे कहा जाता है, भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है, भारत की पूर्वोत्तर जाता है। तो ये सारे जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो एक किसी राज्य, पर्टिकुलर राज्य का जो अलग सा नाम होता है, उनसे रिलेटेड जो आते हैं वो भी रहेगा। तो चीजें पांच या छह दिन में कवर हो जाएंगी, एक बार आप देख लीजिएगा, एक बार आप पूरा देख लीजिएगा, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले अगर पड़ोसी देशों की बात करें तो सबसे पहला पड़ोसी देश जो हमसे सबसे लंबी सीमा बनाता है उस देश का नाम क्या है? बांग्लादेश। ध्यान से सुनिएगा, बांग्लादेश से रिलेटेड कई सारे पॉइंट आपसे पूछे जा सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट आप जानते रहेगा, क्या पूछा जा सकता है मेरे भैया, कि बांग्लादेश को भारत से अलग कब किया गया था? तो बांग्लादेश को किया गया था कब? बांग्लादेश को मेरे भाई अलग किया गया था कब? जल्दी बताइएगा, 1947 में। 1947 में इसे नाम क्या रखा गया था? पूर्वी पाकिस्तान। इसका नाम क्या रखा गया था? पूर्वी पाकिस्तान। पूर्वी पाकिस्तान के नाम से यह था, पश्चिमी पाकिस्तान के नाम से ये। लेकिन पाकिस्तान में एक लोकल नेता हुए, सॉरी पूर्वी पाकिस्तान अर्थात में एक लोकल नेता जिनको बंगबंधु कहा जाता है, जिनका नाम था शेख मुजीबुर रहमान। शेख मुजीबुर रहमान के ही देश के रूप में उभरा था, जिसमें भारत की मदद सर्वत्र थी, यानी भारत ने उसमें मदद किया। तो बांग्लादेश के बारे में, भारत और बांग्लादेश के बारे में अगर पूछ लिया जाए कौन सी रेखा या कौन सा समझौता हुआ है भारत और बांग्लादेश को अलग करने के लिए, तो उसका नाम है तीन बीघा गलियारा, तीन बीघा कॉरिडोर। भारत और बांग्लादेश के बीच में कौन सा हुआ है? तो तीन बीघा कॉरिडोर हुआ है। जो क्वेश्चन हो आप जल्दी से पूछ लीजिए, जो क्वेश्चन हो तब तक पूछ लीजिए, क्वेश्चन पूछ लीजिए, क्वेश्चन क्वेश्चन चलता है। वॉइस कट रही, अब नहीं कटेगी रश्मि जी, अब नहीं कटेगी। ठीक ठीक, चलिए ध्यान से सुनिएगा मेरे भाई। तीन बीघा कॉरिडोर भारत और बांग्लादेश के बीच में हुआ है समझौता, और भारत और बांग्लादेश से सीमा बनाने वाले अगर राज्य पूछ लिए जाएं तो सबसे पहला राज्य कौन सा होगा? तो सबसे पहला राज्य होगा पश्चिम बंगाल। ध्यान से सुनिएगा, पश्चिम बंगाल या बंगाल विभाजन अगर आपसे पूछ लिया जाए कब किया गया था, ध्यान से सुनिएगा, बंगाल विभाजन 1905 में किया गया था लॉर्ड कर्जन के टाइम पीरियड में। किसके? लॉर्ड कर्जन के टाइम पीरियड में चार या पांच बड़ी बातें हुई थी। आप जब हिस्ट्री पढ़ोगे तो लॉर्ड कर्जन का जब नाम पढ़ेंगे तो वहां पर आप इसके बारे में जानोगे, जैसे बंगाल विभाजन, स्वदेशी आंदोलन, फिर उसके बाद अगर आपसे बंग बंग आंदोलन आपसे पूछा जाए कि एक विश्वविद्यालय अधिनियम कब किसके टाइम पीरियड में आया था, तो विश्वविद्यालय अधिनियम भी कर्जन के टाइम पीरियड में आया था। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि अगर हाँ अकाल के लिए हंटर आयोग का गठन कब किया गया था, इन्हीं के टाइम पीरियड में था, तो ये सारी बातें आप जानते रहिएगा। तो पश्चिम बंगाल पहला इससे सीमा बनाने वाला राज्य है। दूसरा अगर हम बात कर ले, दूसरा कौन सा राज्य आएगा, तो असम आएगा मेरे भाई। असम के बाद अगर बात कर ले तो कौन आएगा, मेघालय आएगा। मेघालय के बाद अगर बात कर ले तो त्रिपुरा आएगा, और त्रिपुरा के बाद अगर बात कर ले तो मिजोरम आएगा। भारत और बांग्लादेश के बीच में कौन सा समझौता हुआ है, तो सौवां संविधान संशोधन हुआ था। सौवां संविधान संशोधन हुआ था जिसमें भारत और बांग्लादेश के बीच में सीमा समझौता किया गया था तीन बीघा कॉरिडोर के नाम से। चलिए बहुत बढ़िया, सौरभ एनसीसी बाय सौरभ मिश्रा ने बताया 16 दिसंबर 1971 को, ठीक 16 दिसंबर 1971 को। चलिए अगला बात करते हैं हम लोग, पश्चिम बंगाल, असम, त्रिपुरा, मिजोरम हो गया। दूसरे नंबर पे अगर दूसरा हम पड़ोसी देश की बात कर लें तो दूसरे पड़ोसी देश का नाम है चीन। क्या है मेरे भाई? चीन है। चीन हमसे पड़ोसी देश है। चीन और भारत के बीच में जो सीमा समझौता हुआ है उस सीमा समझौता को क्या नाम दिया गया है, तो सीमा समझौता को नाम दिया गया कौन सी? मैक मोहन रेखा। कौन सी रेखा? मैक मोहन रेखा। ये रेखा कब खींची गई? तो 1914 में, 1914 में खींची गई थी मेरे भाई। 1914 में आगे बढ़ते हैं, चीन और भारत के बीच में अगर राज्य की बात कर ले तो चीन और भारत के बीच में अगर राज्य की बात करेगा तो कौन आएगा? ध्यान से सुनिएगा। चीन और भारत के बीच में अगर बात कर ले तो कौन आएगा? तो सबसे पहले आएगा लद्दाख। कौन आएगा मेरे भाई? लद्दाख आएगा। लद्दाख के बाद अगर बात कर ले हिमाचल प्रदेश आएगा। हिमाचल प्रदेश के बारे अगर आगे बढ़े तो उत्तराखंड आएगा। उत्तराखंड के आगे बढ़े तो सिक्किम आएगा, और सिक्किम के आगे बढ़ेंगे तो अरुणाचल प्रदेश आएगा। देखिएगा, एक बात सुनिएगा जल्दी से। बात यह है कि भारत और बांग्लादेश के बीच में जो सीमा समझौता किया गया था वो तो था तीन बीघा कॉरिडोर, लेकिन मैं अगर आपसे पूछूं कि वह कौन सा ऐसा राज्य है जिससे बांग्लादेश का जो समझौता हुआ है शून्य रेखा के नाम से हुआ है, यानी भारत के किस राज्य, भारत के किस राज्य, ध्यान से सुनिएगा, भारत के किस राज्य और बांग्लादेश के बीच में जो सीमा समझौता शून्य रेखा के नाम से जाना जाता है उस राज्य का नाम बताइए। ठीक, उस राज्य का नाम बताइए। तो उस राज्य का नाम आप क्या बताओगे? ठीक, ध्यान रश्मि जी, सभी लोग ध्यान से सुनिएगा, जो मैं क्वेश्चन पूछूं केवल उत्तर आप उसका दीजिए, जो क्वेश्चन पूछे उसका उत्तर दीजिए। अगर उसमें आप कमेंट करोगे तो बार बार पढ़ने में ध्यान जाता है उधर ही। देखिएगा, असम और बांग्लादेश के बीच में, असम और बांग्लादेश के बीच में जो समझौता हुआ है उसको क्या कहा जाता है? शून्य रेखा। असम के बीच में जो समझौता, सॉरी, त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच में जो समझौता हुआ है, त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच में जो समझौता हुआ है, त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच में जो समझौता हुआ उसका नाम क्या रखा गया मेरे भाई? शून्य रेखा। कौन सी? शून्य रेखा।
तो चीन हो गया मैकमोहन रेखा के नाम से लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। अगर क्वेश्चन आप ध्यान से सुनिएगा, अगर क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए कि चाइना से सीमा बनाने वाला भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है, तो चाइना से सीमा बनाने वाला भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा होगा? अरुणाचल प्रदेश। तीसरे नंबर पे आते हैं मेरे भाई, तीसरे नंबर पे कौन सा है? तो यही ज्यादा पूछने की प्रायिकता बढ़ गई है, पाकिस्तान। पाकिस्तान से क्यों पूछा जा सकता है? क्योंकि अच्छा अगर आपसे पूछ लिया जाए भारत और पाकिस्तान के बीच में, तो सबको पता होगा कौन सी रेखा है, रेडक्लिफ रेखा। कौन सी रेखा है मेरे भाई? रेडक्लिफ रेखा। और इससे कौन कौन से सीमा बनाने वाले राज्य हैं? तो सबसे पहले नंबर पे आता है लद्दाख। लद्दाख के बाद अगर आपसे बात कर ले तो जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर के बाद अगर बात कर ले तो पंजाब, पंजाब के बाद अगर बात कर ले तो राजस्थान, राजस्थान के बाद अगर बात कर ले तो कौन आएगा? राजस्थान के बाद अगर बात कर ले तो कौन आएगा? गुजरात। राजस्थान के बाद कौन आएगा? गुजरात आएगा। तो ये लद्दाख वाला अपडेट हुआ है, तो इसलिए आप पार्ट इसको एक बार जरूर पूछ लीजिएगा, ठीक, एक बार देख लीजिएगा इसको। Very good. तो बांग्लादेश का और इस भारत के बीच में तीन बीघा कॉरिडोर, बांग्लादेश और त्रिपुरा के बीच में शून्य रेखा, पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम बांग्लादेश से सीमा बनाने वाले, चीन से मैकमोहन रेखा 1914, फिर इसके बाद लद्दाख, अगर आपसे पूछ लिया जाए लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश इससे बनाते हैं राज्य सीमा। पाकिस्तान से रेडक्लिफ रेखा वाला करती है, कौन कौन से हैं? लद्दाख, जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान और गुजरात। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले नंबर पे कौन आता है? तो अगले नंबर पे कौन आएगा जल्दी से देखिएगा। अगले नंबर पे अगर बात कर लें तो आएगा नेपाल। अगले नंबर पे अगर बात कर लें तो कौन आएगा? नेपाल आएगा। ध्यान से सुनिएगा, नेपाल वाला ये वाला क्षेत्र है जिसकी राजधानी काठमांडू है। नेपाल जिसकी राजधानी काठमांडू है और नेपाल में एक संस्था का मुख्यालय भी है। नेपाल में किसका मुख्यालय है? सार्क का। काठमांडू में किसका मुख्यालय है? शार्क का। काठमांडू में किसका मुख्यालय है? शार्क का। सार्क का फुल फॉर्म क्या है? South Asian Association of Regional Corporation. South Asia Association of Regional Corporation. चलिए अगर आपसे शार्क एक हो गया जिसकी पहली बैठक ढाका में हुई थी, जिसका मुख्यालय काठमांडू में है। आसियान एक संस्था है, कौन सी? आसियान एक संस्था है। आसियान का मुख्यालय कहाँ है? इंडोनेशिया, जिसकी राजधानी क्या है? पहले थी राजधानी जकार्ता, अभी इसकी राजधानी पूर्वी कालीमंतन। अगर आपसे पूछ लिया जाए, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इंडोनेशिया में किसका मुख्यालय है तो आसियान का पे है, जकार्ता में। चलिए रार्क का प्रीति, अच्छा सार्क लिख रही थी प्रीति यादव। चलिए शार्क का मुख्यालय वहां है नेपाल में। चलिए नेपाल से अगर बात करें तो नेपाल और भारत के बीच में कोई सीमा समझौता नहीं हुआ है, सीमा समझौता नहीं हुआ है। अगर आपसे राज्य पूछ ले मेरे भैया तो ध्यान से सुनिएगा, अगर आपसे राज्य पूछ ले तो राज्य से आपसे पहला क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है? कौन से राज्य हैं? उत्तराखंड।
इसको मैंने याद करने की ट्रिक भी बताई थी, ऊबोगे तो पास नहीं होगे। उत्तराखंड, उत्तराखंड के बाद कौन रहेगा? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के बाद मेरे भाई कौन रहेगा? उत्तर प्रदेश के बाद कौन रहेगा? जल्दी बताइएगा। उत्तर प्रदेश के बाद रहेगा बिहार। बिहार के बाद अगर बात करें तो पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल के बाद अगर बात करें तो कौन रहेगा? सिक्किम। सिक्किम। ये पांच ऐसे राज्य हैं, ये पांच ऐसे राज्य हैं जो किससे सीमा बनाते हैं? तो ये पांच ऐसे राज्य हैं जो सीमा बनाते हैं नेपाल से। फिर अगले बात, अगर आपसे यूपी के हैं हम लोग तो हमको और एक और बात पता चलनी चाहिए कि यूपी के कितने ऐसे जिले हैं जो नेपाल से टच होते हैं। यूपी के सात ऐसे जिले हैं जो नेपाल से टच होते हैं। कौन सा? पीलीभीत। कौन सा? पीलीभीत। कल मैंने पीलीभीत का नाम एक बार और लिया था, किस लिए लिया था? क्योंकि कल था उनतीस जुलाई और उनतीस जुलाई को अंतरराष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है। बाघ दिवस के लिए भारत में 50 ऐसे बाघ रिजर्वायर बना, बाघ रिजर्व के लिए स्थान बनाए गए हैं जहां बाघों की संख्या को बढ़ाने के काम चल रहे हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि कौन सा ऐसा राज्य है जिसने सबसे, कौन सा ऐसा बाघ रिजर्वायर है जिसने सबसे पहले अपनी इस अचीवमेंट को प्राप्त किया है, तो पीलीभीत रिजर्वायर। पीलीभीत ने टी एक्स टू सम्मान से नवाजा गया है पीलीभीत बाघ रिजर्व को। तो पीलीभीत में कौन सा है? तो पीलीभीत में एक है जिसका नाम है दुधवा। चलिए पीलीभीत के बाद अगर बात करें कौन सा सीमा बनाता है? लखीमपुर खीरी। कौन बनाता है? लखीमपुर खीरी। उसके बाद अगर बात कर ले भाई कौन है तो बहराइच। उसके बाद बात कर ले तो कौन है? बहराइच। बहराइच के बाद अगर भाई बात कर ले तो कौन है? श्रावस्ती। श्रावस्ती के बाद अगर बात कर ले तो कौन होगा? बलरामपुर। पर श्रावस्ती के बाद बलरामपुर। इसके बाद अगर मेरे भाई कोई बात कर ले तो बलरामपुर के बाद कौन आता है जिसका नाम है बलरामपुर। और बलरामपुर के आगे बढ़ेंगे तो मिलेगा सिद्धार्थगंज। कौन सा मिलेगा? सिद्धार्थ नगर। और सिद्धार्थ नगर के आगे बात करेंगे तो कौन मिलेगा? महाराजगंज। ये सात ऐसे जिले हैं, ये सेवन ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जो किससे सीमा बनाते हैं? उत्तर प्रदेश के हैं, जो किससे सीमा बनाते हैं? नेपाल के। वेरी गुड, किसके बनाते हैं? नेपाल के। फिर इसके बाद ये तो चार हो गए, पांचवें नंबर पे अगर कोई बात कर ले, ध्यान से सुनिएगा मेरे भैया, पांचवें नंबर पे अगर आपसे कोई बात कर ले तो पांचवें नंबर पे कौन आएगा? जिसका नाम है म्यांमार। जिसका नाम क्या है? म्यांमार। म्यांमार और भारत के बीच में कैसी सीमा है? तो प्राकृतिक सीमा है। कैसी सीमा है? प्राकृतिक सीमा है। अगर आपसे पूछ ले, ध्यान से सुनिएगा, भारत और म्यांमार के बीच में कैसी सीमा है? प्राकृतिक सीमा है। पहली कौन सी नदी है जो म्यांमार से भारत को अलग करती है? इरावदी नदी। कौन ऐसा पर्वत है जो भारत और म्यांमार को अलग करता है? अराकान योमा पर्वत। कौन सा? अराकान योमा पर्वत। तो म्यांमार और भारत के बीच में प्राकृतिक सीमा है, ठीक। हाँ, तो यूपी का सबसे बड़ा जिला क्षेत्रफल के हिसाब से लखीमपुर खीरी है। चलिए।
अगला, म्यांमार और प्राकृतिक सीमा। प्राकृतिक सीमा कौन कौन सी नदी है? इरावती नदी और अराकान योमा पर्वत। दो ऐसे हैं जो प्राकृतिक सीमा बनाते हैं। अगर राज्य पूछ लिया जाए तो राज्य में कौन कौन से आएंगे? दिमाग में आपकी बुक लेके बैठिए, कोई बात नहीं, आप नोट्स मत बनाइए, चलेगा। आप कोई बुक बैठिए और उस बुक के माध्यम से, आप कोई बुक लेके बैठिए और उस बुक के माध्यम से ही नोट करते, जो जो पॉइंट बताया जाए केवल आप उसको टिक लगाते चले, वही पढ़िएगा बस, सब मत पढ़िए। अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश के बाद कौन सा है? नागालैंड। कौन सा है मेरे भाई? नागालैंड। नागालैंड के बाद कौन है? मणिपुर। मणिपुर के बाद भाई कौन होगा? मिजोरम। ये चार राज्य किससे सीमा बनाते हैं? म्यांमार से। ये चार राज्य किससे सीमा बनाते हैं? म्यांमार से। वेरी गुड, म्यांमार से हो गया, प्राकृतिक सीमा बनती है और म्यांमार का बाउंड्री ये वाली है, म्यांमार का एरिया। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे हम लोग क्या देखते हैं? म्यांमार हो गया, चाइना हो गया, नेपाल हो गया, बांग्लादेश हो गया, पाकिस्तान हो गया। अब हम किसके बारे में आते हैं? भूटान। किसके पास आते हैं? भूटान के पास। भूटान से भी हमारी कोई अलग नेचुरल सॉरी राजनीतिक सीमा नहीं है, बल्कि कौन सी है? प्राकृतिक सीमा है। कौन सी? प्राकृतिक सीमा है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कौन कौन से हैं, तो सबसे पहले है सिक्किम। सबसे पहले कौन सी है भाई? सिक्किम। सिक्किम के बाद अगर बात कर ले तो कौन सा है? पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल के बाद अगर बात कर ले तो कौन सा होगा? असम। और असम के बाद अगर बात कर ले तो कौन सा होगा? अरुणाचल प्रदेश। कौन सा होगा? अरुणाचल प्रदेश। जल्दी मुझे एक बात बताइएगा, ध्यान से सुनिएगा, मैं जो क्वेश्चन पूछने वाला हूं, जल्दी से एक बात बताइए। चलिए छह एक और बात पहले मैं बता ले जाऊं तब आपसे पूछूं। ठीक, भूटान हो गया। भूटान के बारे में अगर आगे बढ़े तो एक और मिलेगा जिसका नाम क्या है? अफगानिस्तान। जिसका नाम क्या है? अफगानिस्तान। क्या नाम है? अफगानिस्तान। अफगानिस्तान और भारत के बीच में अठारह सौ इक्यानवे में, अफगानिस्तान और भारत के बीच में अठारह सौ इक्यानवे में लॉर्ड लैंसडाउन के टाइम पीरियड में एक रेखा खींची गई थी, जिस रेखा का नाम क्या है? डूरंड रेखा। जिस रेखा का नाम क्या है? डूरंड रेखा अठारह सौ इक्यानवे। डूरंड रेखा अठारह सौ इक्यानवे, अठारह सौ इक्यानवे। और इसमें कौन कौन से राज्य हैं? दो हैं, लद्दाख और जम्मू कश्मीर। लद्दाख और जम्मू कश्मीर, लद्दाख और जम्मू कश्मीर। चलिए, हाँ वेरी गुड। अगली बार अगर बात करते हैं, ये हो गया भारत के सीमा बनाने वाले क्षेत्र हैं। ये भारत के कौन से क्षेत्र हैं जो सीमा बनाने वाले राज्य हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपसे पूछ लिया जाए।
ठीक, अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछ लिया जाए, पहला सुनिएगा, पहली बात कि ये देखिएगा, ये भारत का मुख्य भूमि है, ये है 36 द्वीपों का एक समूह जिसको कहा जाता है, 36 मुख्य द्वीप हैं जिसको क्या कहा जाता है, तो लक्षद्वीप कहा जाता है। और लक्षद्वीप के नीचे, लक्षद्वीप का सबसे दक्षिणी पॉइंट क्या है, तो लक्षद्वीप का सबसे दक्षिणी पॉइंट है मिनिकाय। क्या नाम है इसका? मिनिकाय। क्या नाम है? मिनिकाय। और मिनिकाय से भी नीचे एक दूसरा देश है जिसकी नाम क्या है? मालदीव। मिनिकाय के नीचे भी एक दूसरा देश है जिसका नाम क्या है? मालदीव। मिनिकाय के नीचे एक दूसरा देश कौन सा है? मालदीव। चलिए ध्यान से सुनिएगा, आपको अगर समझ में आ रहा होगा तो इसको जितने लोग देख रहे हैं कम से कम वो तो लाइक या डिसलाइक जो भी करना चाहें अपनी फीलिंग तो जाहिर कर सकते हैं ना। तो आप इसको लाइक, क्योंकि देख ज्यादा लोग रहे हैं, लाइक और बहुत कम है, डिसलाइक भी साथ है, चलिए कोई बात नहीं। ध्यान से सुनिएगा, अगर आपसे पूछ लिया जाए, सबसे पहला अगर आपसे पूछ लिया जाए आठ डिग्री चैनल, यानी वो अक्षांश जो एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र को अलग करता है, वो अक्षांश जो एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र को अलग करता है उसे क्या कहते हैं? चैनल कहते हैं। आठ डिग्री चैनल किसको किसको अलग करता है मेरे भाई जल्दी बताइएगा। आठ डिग्री चैनल किसको किसको अलग करता है, तो सबसे पहला नाम आएगा किसका? मिनिकाय को। मिनिकाय किसका पार्ट है? कोई नहीं भूलेगा मिनिकाय किसका पार्ट है? लक्षद्वीप। और लक्षद्वीप किसका पार्ट है? भारत का। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए आठ डिग्री चैनल किसको अलग करता है, मिनिकाय या लक्षद्वीप या भारत को, किससे? मालदीव से। मालदीव की राजधानी क्या है? माले। नौ डिग्री चैनल किसको अलग करता है? जल्दी बताइएगा। नौ डिग्री चैनल किसको अलग करता है? पूरे पूरे लक्षद्वीप को मिनिकाय से। लक्षद्वीप को, लक्षद्वीप को किससे अलग करता है? मिनिकाय से। किससे अलग करता है? मिनिकाय से। दस डिग्री चैनल, ध्यान से सुनिएगा, क्या नाम रहेगा? दस डिग्री चैनल। इधर है ऊपर अंडमान, नीचे निकोबार। ऊपर है अंडमान, नीचे है निकोबार। अंडमान को निकोबार से कौन अलग करता है? अंडमान को निकोबार से कौन अलग करता है मेरे भाई? तो आप क्या बताओगे, क्या बताएंगे? ठीक, अगर आपसे पूछ लिया जाए अंडमान को निकोबार से कौन अलग करता है, तो अंडमान को निकोबार से अलग करता है कौन? जल्दी बताइएगा। दस डिग्री चैनल कौन अलग करता है? दस डिग्री चैनल अलग करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ध्यान से सुनिएगा, आगे बढ़ा जाए। आगे मैं आपको बताऊं क्या, इतनी बातें समझ पा रहे हैं कि नहीं आप लोग? इतनी बातें आप समझ पा रहे हैं कि नहीं? जल्दी से कम से कम ये तो बताते रहिए, कोई क्वेश्चन हो पूछते रहिए। ठीक, समझ पा रहे हैं कि नहीं आप? आ रहा है?
चलिए अगला आपसे पूछ लिया जाए, ठीक, अगला आपसे पूछ लिया जाए कि पाक जल संधि या जल डमरू मध्य किसको अलग, किसके बीच में स्थित है? तो ध्यान से सुनिएगा, मैंने कई बार भी बताया इसको जल संधि और जल डमरू मध्य का मतलब कि दो नदी, दो, जैसे मान लीजिए ये अपना जम्मू, ये दक्षिण भारत वाला हिस्सा है और ये कौन है? श्रीलंका है। इधर अरब, सॉरी, इधर बंगाल की खाड़ी का पार्ट है और इधर अरब सागर का पार्ट है। बीच में एक ऐसा पतला रास्ता, किसी भी समुद्री क्षेत्र का बीच का ऐसा पतला रास्ता जो दो जलीय क्षेत्र को जोड़े, जो दो जलीय क्षेत्र को जोड़े उसे क्या कहेंगे? जल संधि। लेकिन वही जलीय रास्ता दो स्थलीय क्षेत्र को अलग करे तो उसे क्या कहेंगे? जल डमरू मध्य। जब स्थलीय क्षेत्र को अलग करने के सेंस में पढ़ेंगे तो उसको क्या कहा जाएगा? जल डमरू मध्य कहा जाएगा, जल डमरू मध्य कहा जाएगा। और दो जलीय क्षेत्र को जब जोड़ेगा तो उसे क्या कहेंगे? जल संधि कहेंगे। क्या कहेंगे? जल संधि कहेंगे। चलिए आगे अगर बात करें तो पाक जल संधि किसके किसके बीच में स्थित है? पाक जल संधि किसके किसके बीच में है? बंगाल की खाड़ी और अरब सागर, यानी मन्नार की खाड़ी और पाक की खाड़ी के बीच में। लेकिन पाक जल डमरू मध्य किसके किसके बीच में है? भारत और श्रीलंका के बीच में। चलिए आगे बढ़ते हैं, मैं आगे आपको एक बात बताता हूं, ध्यान से सुनिएगा। आगे एक बात बताता हूं आपको, ध्यान से सुनना है। क्या सुनना है? सबसे पहले देखिएगा, मैंने समुद्री राज्य बताए थे आपको, समुद्री राज्य बताए थे आपको, और समुद्री राज्य में कौन कौन से नाम बताए थे एक बार जल्दी देख लीजिएगा। यहां पर सबसे पहले कौन था? गुजरात। गुजरात के बाद कौन था? महाराष्ट्र। गुजरात के बाद कौन था? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के बाद अगर आपसे बात कर ले तो कौन था? गोवा। गोवा के बाद अगर बात कर ले तो कौन था? कर्नाटक। कर्नाटक के बाद अगर बात कर ले कौन था? केरल। केरल के बाद अगर बात कर ले तो कौन था? तमिलनाडु। तमिलनाडु के ऊपर अगर बात कर ले कौन था? आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के ऊपर अगर बात कर ले तो कौन था? ओडिशा। ओडिशा के ऊपर अगर बात कर ले तो कौन था? पश्चिम बंगाल। चलिए भैया ध्यान से सुनिएगा, ठीक, चलिए ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले अगर आपके सामने मैं लेके आ रहा हूं तटीय क्षेत्रों के बारे में। सबसे पहले हम लोग किसके बारे में लेके आ रहे हैं? तटीय क्षेत्रों के बारे में हम लोग इसको पढ़ने चल रहे हैं। तो सबसे पहले शुरू करें, ठीक, तटीय क्षेत्रों के बारे में पढ़ने चल रहे हैं। सबसे पहला पॉइंट अगर हम बात कर लें तो ध्यान से सुनिएगा, गुजरात से लेकर के दमन तक का जो क्षेत्र है, गुजरात से लेकर के दमन तक का जो क्षेत्र है उसे कौन सा तट कहा जाता है? कठियावाड़ तट। कौन सा तट कहा जाता है? कठियावाड़ तट। ध्यान से सुनिएगा, गुजरात से लेकर के, गुजरात से लेकर के यहां तक दमन तक के तट को क्या नाम दिया गया है? कठियावाड़ तट कहा जाता है। अगर आगे हम लोग बढ़े और आगे हम लोगों को कौन मिलेगा? <clears throat> आगे हम लोगों को कौन मिलेगा?
समझ पा रहे हैं कि नहीं? आप लोग का कमेंट रुक जा रहा है बार बार। हाँ वेरी गुड, अभी आ रहा है। चलिए, गुजरात से लेकर के दमन तक के तट को क्या कहा जाता है? कठियावाड़ तट कहा जाता है। दमन तक के लेकर, दमन से लेकर के गोवा तक के तट को ध्यान से सुनिएगा, लेकर के गो, यहाँ गोवा तक के तट को क्या नाम दिया गया है? तो इसको कहा जाता है कोंकण तट। कौन सा? कोंकण तट कहा जाता है। गोवा से लेकर के मंगलौर तक का तट, गोवा से लेकर के मंगलौर तक का जो तट कर्नाटक में स्थित है, इसको क्या नाम दिया गया है? गोवा से लेकर के मंगलौर तक को तट को क्या कहा जाता है? ध्यान से बोलिए, आगे बोलिए सभी लोग। गोवा से लेकर के कर्नाटक के तट को यानी मंगलौर तक के तट को क्या नाम दिया गया है? मंगलौर का तट, जो मंगलौर तक का एरिया है उसके तट को क्या नाम दिया गया है? बताइए सभी लोग जल्दी। गोवा से लेकर के कर्नाटक के तट को क्या नाम दिया गया है? Very good, very good, Kannada तट। कौन सा? कन्नड़ तट। कन्नड़ तट से लेकर के केरल तक के मेरे भाई, कर्ण, मंगलौर से लेकर के यानी कर्नाटक से लेकर के केरल तक के तट को क्या कहा जाता है? तो मालाबार तट। कौन सा? मालाबार तट। फिर इसके बाद अगर बात कर ले तमिलनाडु से लेकर के आंध्र प्रदेश तक के एरिया, ये वाला जो क्षेत्र है इसको कहा जाता है कोरोमंडल तट। कौन सा तट? कोरोमंडल तट कहा जाता है, कोरोमंडल तट कहा जाता है। और इसके ऊपर का जो पूरा इलाका है उसको सबको क्या कहते हैं? उत्तरी सरकार। क्या कहा जाता है? उत्तरी सरकार, या इसी को क्या नाम दिया गया है? उत्कल तट, या इसी को क्या नाम दिया गया है? कलिंग तट। कलिंग किसका नाम था? ओडिशा का। पुराना नाम ओडिशा का क्या है? कलिंग, जिसकी राजधानी क्या थी? तोसली। जिसकी राजधानी क्या थी? तोसली। तो आप ये जानते रहिएगा। ये हो गया। काराकोरम तट कौन बोल? हिमांशी काराकोरम नहीं है, कोरोमंडल है। कोरोमंडल, उत्तरी सरकार, उत्कल तट, ये हो गए भारत के तटीय क्षेत्र। पहला कठियावाड़, दूसरा कोंकण, तीसरा कन्नड़, चौथा मालाबार, पांचवा कोरोमंडल और छठा क्या रहेगा? उत्तरी सरकार। छठा क्या रहेगा? उत्तरी सरकार। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ा जाए, जल्दी बताइएगा, आगे बढ़ा जाए। वेरी गुड, आगे बढ़ा जाए ना। देखिएगा अगला है, अगला जो अगर आपसे पूछ लिया जाए।
देखिएगा, अगर आपसे पूछ लिया जाए कर्क रेखा से, हाँ ध्यान से सुनिएगा, कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों को काटती है? तो कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों को काटती है। कर्क रेखा, पहली बात जान लीजिएगा, ये है ग्लोब, ठीक, ये क्या है? ग्लोब है। पे पृथ्वी का एक रफली मैप दिखाया गया है, यानी काल्पनिक रेखाएं हैं ये सारी रेखाएं। अगर इसमें हम बात कर लें, सबसे पहले बीचों बीच जो अक्षांश खींचा गया जिसका नाम क्या है? जीरो डिग्री अक्षांश, इसको और किस नाम से जाना जाता है? भूमध्य रेखा। इसको किस नाम से जाना जाता है? भूमध्य रेखा, या इसी को क्या कहते हैं? विषुवत रेखा, या इसी को क्या कहते हैं? इक्वेटर। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को किस नाम से जाना जाता है? तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को किस नाम से जाना जाएगा मेरे भाई? कर्क रेखा के नाम से जाना जाएगा। यही है वो कर्क रेखा जो भारत के बीचों बीच से गुजरती है। मकर रेखा कितने गुजरती है? साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश, इसको किस नाम से जाना जाता है? मकर रेखा के नाम से जाना जाता है, मकर रेखा के नाम से जाना जाता है। फिर अगर आपसे बात कर ले ऊपर साढ़े छियासठ अक्षांश, साढ़े छियासठ उत्तरी अक्षांश को किस नाम से जाना जाता है? साढ़े छियासठ उत्तरी अक्षांश को किस नाम से जाना जाता है? आर्कटिक रेखा या आर्कटिक सर्कल के नाम से, आर्कटिक वृत्त के नाम से। साढ़े छियासठ दक्षिणी अक्षांश, साढ़े छियासठ दक्षिणी अक्षांश को किस नाम से जाना जाता है? तो साढ़े छियासठ दक्षिणी अक्षांश को जाना जाता है अंटार्कटिक रेखा। कौन सी? अंटार्कटिक रेखा। ये जो रेखा है, ठीक, ये जो रेखा है ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जिसको कर्क रेखा कहा जाता है, ये भारत के कितने राज्यों को काटती है? आठ राज्यों को काटती है। भारत के कितने राज्यों को काटती है? आठ राज्यों को काटती है। कौन कौन से वो राज्य है मेरे भाई? तो सबसे पहले गुजरात, दूसरे नंबर पे राजस्थान, तीसरे नंबर पे, क्रम से चल रहे हैं, राजस्थान तीसरे नंबर पे अगर बात कर ले, मध्य प्रदेश चौथे नंबर पे अगर बात कर ले तो चौथे नंबर पे बात है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के बाद अगर बात कर ले तो कौन होगा? झारखंड। झारखंड के बाद अगर बात कर ले तो पश्चिम बंगाल, और पश्चिम बंगाल के बाद अगर बात कर ले तो कौन होगा? सातवें नंबर पे कौन आएगा? पश्चिम बंगाल के बाद त्रिपुरा, और त्रिपुरा के बाद कौन रहेगा? तो मिजोरम रहेगा। कौन रहेगा? मिजोरम रहेगा। अगर आपसे कोई पूछ ले मेरे भाई, क्या पूछ ले, छोटा सा क्वेश्चन है, बस यहां देख लीजिए कि अगर आपसे पूछ लिया जाए अक्षांश सॉरी कर्क रेखा पर, कर्क रेखा पर कुल कितने देश स्थित हैं या कर्क रेखा कितने देशों से गुजरती है, कमेंट के माध्यम से जल्दी बताइए जितने लोग बैठे हैं, कर्क रेखा से गुजरने वाले कितने देश स्थित हैं, कर्क रेखा कितने देशों से गुजरती है, जल्दी बताइए सभी लोग। कर्क रेखा कितने देशों से गुजरती है, जल्दी बताइए उत्तर।
कर्क रेखा कितने देशों से गुजरती है, जल्दी बताइए उत्तर इसका। वे कर्क रेखा से कितने देश, कितने देशों से गुजरती है? वेरी गुड, 16 या 17, लेकिन आप मुख्यतः कितना मानेंगे ही 16 ही मान लीजिए, ठीक। फिर उसके बाद इससे 13 और इससे कितने देश हैं? 10। 16 13 10 का रेशियो है, याद रखिएगा। भारत के कितने राज्यों से स्थित है? भारत के राज्य स्थित इस पर कर्क रेखा पर कितने स्थित हैं? 8। चलिए, कर्क रेखा से इतने क्वेश्चन हो सकता है पूछ लिए जाएं, ठीक। कर्क रेखा से इतने क्वेश्चन हो सकता है पूछ लिए जाएं। वह रेखा जो पृथ्वी को दो बराबर हिस्सों में बांटती है तो उस रेखा का नाम है भूमध्य रेखा। वह रेखा जो भारत को दो भागों में बांटती है, कौन सी रेखा है वो? भारत को दो भागों में कर्क रेखा। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी, दो बार काटने वाली नदी, काटने वाली नदी कौन सी है, तो उस कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी है माही। कहाँ की नदी है ये? मध्य प्रदेश की। भूमध्य रेखा को दो बार काटने वाली नदी, भूमध्य रेखा को दो बार काटने वाली नदी, दो बार का मतलब एक बार जाकर के ऐसे, ठीक। तो दो बार काटने वाली नदी का मतलब क्या है, कौन सी नदी है वो? तो उस नदी का नाम क्या है? कांगो जायरे नदी। कांगो जायरे नदी कहाँ की है? अफ्रीका कॉन्टिनेंट की। कहाँ की? अफ्रीका की नदी है। चलिए, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मकर रेखा को दो बार काटने नदी, मकर रेखा को दो बार काटने वाली नदी, तो उस नदी का नाम क्या है? लिम्पोपो। ये भी कहाँ की है? अफ्रीका की। ये भी कहाँ की है? अफ्रीका की। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ा जाए। वेरी गुड उमेश भैया, आगे बढ़ा जाए। कर्क रेखा, भूमध्य रेखा और मकर रेखा, ये तीनों हो गई इनको काटने वाली जो नदियां थी। आगे बढ़ते हैं और आगे हम लोग क्या पढ़ते हैं? आगे पढ़ा जाता है, ठीक, तट हो गया और पड़ोसी देश और उनसे सीमा वाले जो क्षेत्र हो गए। तीसरा चैप्टर हम, तीसरा हम लोग क्या हेडिंग डाले थे आज? तो तीसरा था दर्रा, ठीक। तीसरा क्या था? दर्रा था। दर्रा जानने से पहले एक छोटा सा नाम आप जान लीजिए। दर्रा पढ़ने से पहले आप क्या पढ़ लीजिए, थोड़ा सा रहेगा पर्वतीय क्षेत्रों के बारे में, उनका वर्गीकरण कैसे किया गया है, तो ध्यान से सुनिएगा। पर्वतीय क्षेत्र व उनका वर्गीकरण। पहले दर्रा ही जान लेते हैं, जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। दर्रा देखिएगा तो किसी भी, ध्यान से सुनिएगा, कोई एक प्राकृतिक पर्वत है, यानी पर्वत तो प्राकृतिक होगा, ये पर्वत है।
एक पर्वत है। प्राकृतिक रूप से, प्राकृतिक रूप से पर्वतों के बीच से आने वाले, आने जाने का जो रास्ता मिलता है, प्राक एक पर्वत है, उस पर्वत में प्राकृतिक रूप से जैसे एक पर्वत आया इधर से और एक पर्वत आया इधर से, बीच में एक गैप बन गया, या ऊपर से जाके पर्वत मिले हुए लेकिन बीच से गैप बना हुआ है, यानी एक ऐसा गैप जिससे एक ओर से दूसरी ओर जाया जा सके लेकिन वो प्राकृतिक हो। बाद में मनुष्य उसमें हस्तक्षेप करके लाइट लगवा दे अपनी सुविधा के अनुसार, चाहे जो लगवा दे सरकारें, लेकिन किसने दिया हो? प्रकृति ने दिया हो। वो रास्ता किसने दिया हो? प्रकृति ने दिया हो। तो हम लोग इनके बारे में पढ़ने वाले हैं जिनका नाम क्या है, जिनका नाम क्या है, दर्रों के बारे में। तो ध्यान से सुनिएगा, बाकी वैसे तो आपको सारे दर्रे पता ही हैं, लेकिन जो सबसे ज्यादा कंफ्यूजन देता है वो कौन कौन से दर्रे हैं उनके बारे में एक बार जल्दी से जान लेते हैं। ध्यान से सुनिएगा सभी लोग और मेरे साथ आप बने रहिएगा अंतिम तक। ध्यान से सुनिएगा दर्रों के बारे में। ये है मैप, आपको पता होगा दर्रा वहीं पर होंगे जहां पर पर्वत होंगे, जहां पर पर्वत होंगे वहीं पर तो दर्रा होगा, कि दर्रा हमारे आपके घर के बीच में होगा। ठीक, ध्यान से सुनिएगा, भावनाएं मेरी समझिएगा, मैप में कुछ नहीं है, ठीक, मैं जो बताना चाहता हूं। अगर मैं आपसे बात करूं दर्रों के बारे में तो सबसे पहला दर्रा, ध्यान से सुनिएगा, सबसे पहला दर्रा कौन से क्षेत्र में आएगा? एक तरफ से चलते हैं, एक तरफ से चलेंगे तो सबसे पहला दर्रा कौन सा आएगा? जम्मू कश्मीर दर्रा, सॉरी जम्मू कश्मीर स्टेट है या केंद्र शासित प्रदेश के लिए जम्मू कश्मीर में आने वाला जो पहला दर्रा है वो कौन सा दर्रा है? तो उसके दो हैं। सबसे पहले का नाम है पीर पंजाल, सबसे पहले का नाम क्या है? पीर पंजाल, और दूसरे का नाम क्या है? बनिहाल। ठीक, दूसरे का नाम है बनिहाल। पहले का नाम क्या है? पीर पंजाल, दूसरे का नाम क्या है? बनिहाल। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, मेरे घर में भी दर्रा है। ठीक, चलिए ध्यान से सुनिएगा। <laughs> किसके घर में दर्रा आ गया? निहाल गुप्ता, आपके घर में। पीर पंजाल और बनिहाल। ध्यान से सुनिएगा, एक क्वेश्चन बढ़िया बनता है। पहले एक सुरंग हुआ करती थी जो भारत की सबसे लंबी सुरंग थी, जवाहर सुरंग। जो भारत की सबसे लंबी सुरंग कौन थी? जवाहर सुरंग। अब तो अटल टनल हो गई, 9.02 किलोमीटर। ध्यान से देखिए इधर, ठीक, जवाहर सुरंग। और जवाहर सुरंग कौन से दर्रे पे स्थित है? बनिहाल। लेकिन कौन सी पर्वत श्रेणी है? बहुत कंफ्यूजन करता है, मुझे खुद कंफ्यूजन था पहले। पीर पंजाल श्रेणी, श्रेणी का मतलब पर्वत है, और उस पर्वत पर दर्रा कौन सा है? तो बनिहाल। और बनिहाल दर्रे से सुरंग गुजरती थी पहले, पहले क्या अभी भी गुजरती, लेकिन अब भारत की सबसे बड़ी नहीं रह गई है।
तो ये कौन सा होगा? जवाहर सुरंग पीर पंजाल श्रेणी है, दर्रे का नाम क्या है मेरे भाई? बनिहाल दर्रा। दूसरे नंबर पे आते हैं, दूसरे नंबर पे आते हैं कौन सा? लद्दाख का नाम है। लद्दाख में काराकोरम दर्रा, काराकोरम के बाद दूसरा कौन सा है? खारदुला दर्रा। कौन सा है? खारदुला दर्रा। कौन सा? खारदुला दर्रा। और तीसरा कौन सा यहां पर है? जोजिला दर्रा। तीसरा कौन सा यहां पर होगा? जोजिला दर्रा। और चौथा कौन सा होगा यहां पर? थांगला दर्रा। तीसरा सॉरी चौथा क्या होगा यहां पर? थांगला दर्रा। बनिहाल। ठीक ठीक, एक और नाम ध्यान रखिएगा, एक और ध्यान नाम ध्यान रखिएगा। सबसे पहले पीर पंजाल हो गया, बनिहाल हो गया, ठीक। फिर आगे बढ़ते हैं, चौथे नंबर सॉरी तीसरे नंबर पे आते हैं। इसमें बहुत अच्छा पूछा जा सकता है, अगर पूछ लिया जाए कि सबसे ऊंचाई पर स्थित दर्रा कौन सा है, सबसे ऊंचाई पर स्थित दर्रा कौन सा है, तो सबसे ऊंचाई पर स्थित दर्रा कौन सा होगा? उसका नाम है काराकोरम दर्रा। उसका नाम क्या होगा? काराकोरम दर्रा। उसका नाम क्या होगा? काराकोरम दर्रा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। और आगे नाम क्या आता है? हिमाचल प्रदेश। आगे नाम बढ़ता है क्या, किसका नाम आता है? हिमाचल प्रदेश का। ठीक, चलिए ध्यान से सुनिएगा। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में अगर बात कर ले, हिमाचल प्रदेश में अगर बात कर ले तो सबसे पहले नंबर पे कौन आता है? तो इसमें है बड़ा लाचला दर्रा। कौन सा? बड़ा लाचला दर्रा। बड़ा लाचला के बाद दूसरा कौन सा है? सिपकिला दर्रा, सिपकिला दर्रा, सिपकिला दर्रा, सिपकिला दर्रा। और इसके बाद तीसरे नंबर पे कौन होगा? रोहतांग दर्रा। कौन सा होगा? रोहतांग दर्रा। और रोहतांग दर्रे के बाद अगर बात कर ले कौन सा होगा? ठीक, सबसे यहाँ रोहतांग दर्रे के बाद अगर हम बात कर लें तो दो और दर्रे यहाँ पर हैं। पहला है पारंगला दर्रा, पारंगला दर्रा, ठीक, पारंगला दर्रा। और एक और है जिसका नाम क्या है? मणिरंग दर्रा। ये आप याद कर लेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, मणिरंग दर्रा। अगर आपसे पूछ लिया जाए अटल टनल, अगर आपसे पूछ लिया जाए अटल सुरंग कौन से दर्रे पर स्थित है, तो अटल सुरंग कौन से दर्रे पर स्थित है? रोहतांग दर्रे पर। कौन से दर्रे पर स्थित है? रोहतांग दर्रे पर स्थित है। आप एक बात और ध्यान से रखिएगा शिवानी जी, बात यह है वो रोहतांग दर्रे से क्या कि रोहतांग दर्रा किसको किसको जोड़ता है, तो ये रोहतांग दर्रा भारत क्या विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित सड़क है। विश्व की सबसे ऊंचाई पर जो स्थित सड़क है जो मनाली से लेह को जोड़ती है, उस मनाली से लेह पर कौन सी सुरंग स्थित है? अटल सुरंग। और अटल सुरंग कौन से दर्रे का पार्ट है? अटल सुरंग कौन से दर्रे का पार्ट है? रोहतांग दर्रे का पार्ट है। फिर इसके बाद आते हैं, इसके बाद कहां पर आया जाएगा? उत्तराखंड। इसके बाद कहां पर आया जाएगा? उत्तराखंड। उत्तराखंड में कौन कौन से हैं? नीति दर्रा है, माना दर्रा है, लिपुलेख दर्रा है। नीति, माना और लिपुलेख ये तीनों दर्रे कौन से राज्य के हैं?
नीति माना लिपुलेख, ये तीनों कौन से राज्य के हैं? उत्तराखंड के हैं। फिर इसके बाद उत्तराखंड के बाद उत्तर प्रदेश में एक भी नहीं, फिर आगे इस कुबड़ वाले क्षेत्र पे चलेंगे और चौथे नंबर सॉरी पांचवें नंबर पे कौन मिलेगा? सिक्किम मिलेगा। सिक्किम में, सिक्किम की राजधानी क्या है? गंगटोक। सिक्किम, ध्यान से सुनिएगा, इधर देखिए, सिक्किम से अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सबसे सिक्किम में एक झील है जिस झील का नाम क्या है? चोलामू झील। सिक्किम में एक झील है जिस झील का नाम क्या है? चोलामू झील। भारत में सबसे ऊंचाई पर स्थित अगर कोई झील है, झील का नाम क्या है? चोलामू झील। भारत में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? चोलामू झील। तीस्ता नदी का उद्गम कहां से होता है? चोलामू झील से। सिक्किम की राजधानी क्या है? गंगटोक। सिक्किम, ध्यान सुनिएगा एक और बात, अगर आपसे पूछ लिया जाए सिक्किम भारत के कौन से नंबर वाला राज्य बना है? बाईसवां राज्य बना है। कौन सा? बाईसवां राज्य बना है। सिक्किम में तीन दर्रे हैं, नाथुला दर्रा, जयलेपला दर्रा और नाथुला, जयलेपला और नाकुला। नाथुला, नाथुला के बाद जयलेपला और जयलेपला के बाद अगर आपसे बात कर लिया जाए कौन सा रहेगा? नाकुला दर्रा। ये सारे पॉइंट, ये सारे ठीक, ये सारे पॉइंट ये सिक्किम से जुड़े हुए हैं। तो सिक्किम से आप आपने जाना कौन कौन से दर्रे, तो ये दर्रे हो गए। फिर सिक्किम के आगे अगर बढ़ेंगे तो देखिएगा पहले नंबर पे ये वाला राज्य लिखा गया है, दूसरे नंबर पे यहां पर, तीसरे नंबर या चौथा ये, पांचवा ये। अब छठे नंबर पे आएंगे तो अरुणाचल प्रदेश का एरिया आएगा। अरुणाचल प्रदेश के एरिया में अगर हम बात कर लें कौन सा नाम आएगा अरुणाचल प्रदेश के एरिया में, तो अरुणाचल प्रदेश के एरिया में आएगा कौन? सबसे पहले नंबर पे अरुणाचल प्रदेश में कौन आएगा? तो पहले नंबर पे आएगा कौन? यांग्याप, सॉरी बोमडीला दर्रा, बोमडीला दर्रा, यांग्याप दर्रा, यांग्याप दर्रा और तीसरा कौन सा रहेगा? दिफू। बोमडीला दर्रा, यांग्याप दर्रा और तीसरा कौन सा रहेगा? दिफू दर्रा। ठीक, फिर इसके बाद अगर हम बात कर ले, अगर इसके बाद हम लोग बात कर लें सातवें नंबर पे कौन रहेगा, तो यहां पर इससे नीचे आएंगे नागालैंड मिलेगा, नागालैंड मिलेगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए, इधर देखिए सभी लोग, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि 2011 की जनगणना में इकलौते उस राज्य का नाम बताइए जहां 10 की वृद्धि में कमी आई थी, यानी हर जगह आबादी तो बढ़ी लेकिन इकलौता ऐसा राज्य जहां की आबादी घटी थी वो राज्य कौन सा था? नागालैंड। 22 राजभाषाओं में अंग्रेजी का नाम नहीं है, लेकिन फिर भी अंग्रेजी को अपनी राजभाषा किसने बनाया है? नागालैंड ने। 371 अनुच्छेद 371 जो संविधान का, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 371 है, उसमें क ख ग घ ग अंगा इसमें करके कई सारे पार्ट जोड़े गए हैं। इसमें क ख ग घ लेकर के कई पार्ट जोड़े गए हैं। उसके तहत नागालैंड भी एक राज्य है जिसको स्पेशल स्टेट दिया गया है। तो अनुच्छेद 371 में नागालैंड का भी नाम है।
नागालैंड से बारे में अगर आपसे पूछ लिया जाए, ध्यान से सुनिएगा, कौन सा दर्रा यहां पर स्थित है? तुजू दर्रा। आठवें नंबर पे अगर बात कर ले, आठवें नंबर पे कौन आएगा? मणिपुर। आठवें नंबर पे कौन आएगा? मणिपुर। मणिपुर में एक दर्रा स्थित है, कौन सा मेरे भाई? पांग सांड दर्रा। कौन सा स्थित है? पांग सांड दर्रा। फिर इसके बाद अगर हम बात कर लें दसवें नंबर, सॉरी नौवें नंबर पे, तो उसका नाम है महाराष्ट्र। कौन सा है? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में दो कौन से हैं? थाल घाट और भोर घाट। थाल घाट और भोर घाट। अगर आपसे पूछ लिया जाए दसवें नंबर पे तो है कौन सा? केरल। केरल से अगर आपसे पूछ लिया जाए कौन सा है तो है पाल घाट और दूसरा कौन सा है? सेनकोटा दर्रा। पाल घाट और सेनकोटा दर्रा। जल्दी बताइएगा, क्या इतनी बातें आपको रिवीजन हुई कि नहीं हुई? इतनी बातें आपकी रिवीजन हुई कि नहीं हुई? ठीक, ध्यान से सुनिएगा, इतनी बातें आपकी रिवीजन हुई कि नहीं? चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक, थाल घाट और भोर घाट हो गया, ये पूरे दर्रे हो गए। चलिए आगे हम बढ़ते हैं और अगला हम जानते हैं, अगला हम जानते हैं, अगला हमारा दो टॉपिक बचा हुआ है। दो क्या, अभी तो कई सारे बचे हैं, लेकिन मैंने जैसे आपसे दावा किया मैं पांच से छह दिन के भीतर इसी स्पीड से आपका पूरा ये खत्म करके दिखा दे दूंगा। इसी स्पीड से मतलब यह है आप केवल रिवीजन करने के उद्देश्य से बैठिएगा, क्योंकि अब पढ़ के, हाँ मेरी बात जरूर ध्यान रखिएगा कि आप कोई न किसी बुक का ले लीजिए प्रैक्टिस सेट, किसी प्रकाशन का, या आप कोई ऑनलाइन टेस्ट सीरीज खरीद लीजिए, जो टेस्ट सीरीज सॉल्व करना शुरू कर दीजिए, जो क्वेश्चन फंसे आप उसको क्वेश्चन को पूछिए, और जब पूछेंगे तो मजा आएगा। पीडीएफ मिल जाएगी यार सौरभ, ठीक, तुम इतना, हाँ मिल जाएगी पीडीएफ। तो सभी लोग ध्यान से सुनिएगा। आज के लिए मेरी क्लास बस इतनी ही, शेष हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, और नेक्स्ट क्लास में और सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। बस आप ध्यान रखिएगा, आप चाहे पढ़ के आइएगा नेक्स्ट क्लास में क्या क्या रहेगा। जो पर्वतीय क्षेत्रों का विभाजन किया गया एक बार इसको देख लीजिएगा, का विभाजन जो किया गया एक बार इसको देख लीजिएगा। दूसरा, दूसरा मैं क्या आपको बताऊंगा, दूसरा मैं एक बार छोटा सा ओवरव्यू रखूंगा, केवल और केवल थोड़ा सा रहेगा पार्ट, क्योंकि आपने कई बार पढ़ा होगा, तो रिवीजन के उद्देश्य से रहेगा। आ जाएगा, आ जाएगा, पीडीएफ आ जाएगा, ठीक। रिवीजन के उद्देश्य रहेगा, थोड़ा सा जनगणना से मात्र तीन से चार मिनट का टॉपिक रहेगा। तीसरे नंबर पे रहेगा अपवाह तंत्र के बारे में। अपवाह तंत्र क्या होगा भाई? नदी, अपवाह तंत्र प्लस नदियों के बारे में। फिर इसी के बाद इसी में हो जाएगा परियोजनाएं। परियोजना में कौन कौन से रहेंगे, चाहे बांध परियोजना जो चलाई जा रही हैं, बांध जितने भी बने हैं, बांध के बाद इसी में रहेगा जलप्रपात।
ये दोनों कल कंप्लीट होंगे, एक बार पढ़ लीजिएगा इन सबको। जलप्रपात रहेगा और पांचवें नंबर पे अगर हम लोग पहुंच पाएंगे तो जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पहले तो इसका पीडीएफ आपको दिया जाएगा वन्य जीव अभ्यारण्य का और राष्ट्रीय उद्यान का, जितने हैं, चाहे वो वन्य जीव अभ्यारण्य हो गया, राष्ट्रीय उद्यान हो गया, चिड़ियाघर से संबंधित वन लाइनर के फैक्चुअल क्वेश्चन इससे बनेंगे, और बायो रिजर्व के बारे में, टाइगर रिजर्व के बारे में और क्षेत्र के बारे में की एक पीडीएफ आपको दे दिया जाएगा, तब उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। केवल उससे क्वेश्चन, पहले पीडीएफ पहुंच जाएगा फिर उसका क्वेश्चन रहेगा। फिर इसके बाद यहां पर हम लोग कल एक और बात जानेंगे, वो मिट्टियों के बारे में, मिट्टी और अगर हो पाएगा तो फसल। कल पहले बात इतना आप देखिए, इतना पढ़ के आइएगा, चार टॉपिक ये, और जो बचेगा मैं पीडीएफ आपको दे दूंगा। हाँ दे, मिल जाएगा, मिल जाएगा। नेक्स्ट क्लास आपकी मैथ की है, मैथ की क्लास लीजिएगा, एक या डेढ़ दो मिनट का गैप रहेगा, ठीक। हाँ पीडीएफ मिल जाएगा, पॉलिटी भी रहेगी, पॉलिटी भी पढ़ाया जाएगा आने वाले समय में, धीरे धीरे पॉलिटी भी पढ़ाया जाएगा। तो पहले ये वाला मैं कंप्लीट कर लूं, फिर और जो सब चीज रहेगी, ठीक। बाकी जो क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं निहाल जी के पास फोन करके या कोचिंग वाले नंबर पे फोन करके, ठीक। आज के लिए बस इतना ही, शेष धन्यवाद। अगर आपको अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और इन व्यक्ति को थोड़ा कुछ कह दीजिए जो डिसलाइक किए हैं, अपने मन में कहिएगा।
हेलो एवरीवन, रुकावटें आती हैं सफलता में, रुकावटें आती हैं सफलता में, ये कौन नहीं जानता। रुकावटें आती हैं सफलता में, ये कौन नहीं जानता, पर वो पा ही जाता है मंजिल जो हार नहीं मानता। पर वो पा ही जाता है मंजिल जो हार नहीं मानता। My dear student से एक बात ये कहना चाहता हूँ कि सफलता एक दिन में नहीं मिलती, मगर अगर आपने ठान लिया तो एक दिन ज़रूर मिलती है। मैं विजय आप सबका Scholars Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मोस्ट welcome करता हूँ। पिछली क्लास में हम लोगों ने मैथ पढ़ना शुरू किया था, होल नंबर एंड फ्रैक्शन। मैं आपको फ्रैक्शन पढ़ा रहा था।
आप लोग पेन पेपर लेके रेडी हो जाएंगे भिन्न पढ़ने के लिए। भिन्न के बारे में हमने बताया था कि जिन्हें हम पूर्णांक बटा पूर्णांक के रूप में लिख सकें वे सभी भिन्न होती हैं। जिन्हें पूर्णांक बटा पूर्णांक के रूप में नहीं लिखा जा सकता, which can not be converted in the form of integer by integer, that is not called as fraction। वो कभी भी भिन्न नहीं कहलाएंगी जिन्हें पूर्णांक बटा पूर्णांक के रूप में ना लिख सकें। मैंने कुछ एग्जाम्पल भी बताए थे, जैसे मैंने कहा था दो बटा अंडर रूट दो ये भिन्न नहीं है, अंडर रूट दो बटा अंडर रूट तीन ये भी भिन्न नहीं है, क्योंकि इन्हें हम पूर्णांक बटा पूर्णांक के रूप में नहीं बदल सकते हैं। तो भिन्न कौन सी है? आपकी दो बटा तीन है, माइनस दो बटा तीन है, आपकी माइनस एक बटा चार है, आप कहेंगे माइनस दो बटा माइनस तीन है। माइनस और प्लस से कोई मतलब नहीं होता है, आपका इंटीजर आपका पूर्णांक चाहे प्लस में हो चाहे माइनस में हो। आपके कमेंट्स मैं लूंगा थोड़ी देर में, अभी आप लोग कंटिन्यू रहिए। तो पिछली क्लास में ये सारी बातें हम लोगों ने जान ली थी।